महाराष्ट्र की रावेर तालुका में लोहारा से सवाखेड़ा तक की एक सड़क ने प्रशासनिक व्यवस्थाओं पर सवाल खड़े कर दिए हैं। दरअसल बीते तीन साल में यहां पर सड़क के जो हालात हुए हैं वो ये बताने के लिए काफ़ी है कि यहां सड़क पर गड्ढे हैं या गड्ढों में सड़क। हमारी पड़ताल में पता चला है कि लोहारा से सवाखेड़ा जाने वाली सड़क अब विशालकाय पत्थरों में तब्दील हो चुकी है, जिसके चलते ये सड़क मार्ग अब बड़ी सड़क दुर्घटनाओं का केंद्र बिंदु बन गया है। लेकिन जिम्मेदार अभी भी गहरी नींद में सोए हुए हैं। वहीं इस सड़क मार्ग पर एयर सीमेंट के पाइपों में होने वाले रिसाव के कारण लाखों लीटर पानी बर्बाद तो हो ही रहा है, वहीं दूसरी ओर सड़क पर जल जमाव की स्थिति बनी हुई है, जिसके चलते किसानों और मजदूरों को आने जाने में बड़ी बाधा का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि यदि आपको इस सड़क पर यात्रा करनी है तो गड्ढों में तब्दील हुई सड़क पंजर झील जैसे तालाब के समान नजर आती है। इसके अलावा सड़क के यह हालात है कि आप वास्तव में इस सड़क पर कहां जाना चाहते हैं इसे समझने का कोई भी तरीका नहीं है, क्योंकि यहाँ सड़क और गड्ढों में अंतर करने में अच्छे अच्छे समझदार भी फेल हो गए हैं। हालांकि इस सड़क मार्ग के बेतरतीब हालात को देखकर समय-समय पर कुछ किसानों और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने सड़क की खराबी के मुद्दे को खुलकर दुनिया के सामने रखा है। वहीं मीडिया भी कई बार जिम्मेदारों को उनकी जिम्मेदारी का एहसास करा चुकी है। बावजूद इसके बीते एक साल में पहले के मुकाबले सड़क के हालात और भी खराब हो चले हैं। फिलहाल ये कहना मुश्किल है कि इस सड़क मार्ग की मरम्मत और हालात में सुधार कब होगा। फिलहाल ये कहना मुश्किल है कि इस सड़क मार्ग की मरम्मत कब और कैसे होगी, क्योंकि यहाँ सवाल लोहारा और सवाखेड़ा के नागरिकों के मन में भी है। लेकिन प्रशासन कुंभकर्ण की नींद में सोया हुआ है, जो नींद से जागना ही नहीं चाहता है। 91 न्यूज़ 9 के लिए रावेर जलगांव से जाकिर खान की रिपोर्ट।